हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज कुछ अपना राय बताने वाला हूं स्टूडेंट कि आज क्या हो रहा है यार, हमारे मध्य प्रदेश सरकार में ऐसा क्या हो रहा है। देखिए अभी जस्ट एक दिन पहले ट्वेल्थ का और टेंथ का क्या किया गया था, syllabus ब्लूप्रिंट दे दिया गया था। लेकिन आज स्टूडेंट क्या हुआ कि पहले तो ट्वेल्थ का कल ही तुरंत ही रिमूव कर दिया गया था, लेकिन आज आप जाओगे जिस एकेडमिक में आपको लिंक दिखता था वहां से डाउनलोड कर सकते थे टेंथ क्लास का, स्टूडेंट अब आप वहां से भी डाउनलोड नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसको रिमूव कर दिया गया है। मतलब इस सरकार को कुछ ये भी पता नहीं है कि बच्चों की जिंदगी के साथ हम क्या खिलवाड़ कर रहे हैं। कुछ समझ में नहीं आता है क्या यार, चुनाव के सापेक्ष राजनीति के अलावा कुछ बचा है कि नहीं बचा, क्या बच्चों के लिए जिंदगी में कुछ बचा के रखेंगे कि नहीं, कुछ समझ में नहीं आता यार कि करने क्या वाले हैं। कुछ समझ में नहीं आता मेरे को खुद की कब नोटिफिकेशन क्या दे देता है, कुछ समझ में नहीं आता। जब इतना ही डाउट है यार तो देता क्यों है? आप लोगों का क्या राय है भाई? हम लोगों के साथ, आप लोगों के साथ ये खिलवाड़ है। हम भी एक युवा वर्ग में, हम भी एक नौकरी के लिए अभी भी तैयारी कर रहे हैं, इसका आप लोग देख रहे हैं कोई वैकेंसी आता है नहीं सही ढंग से। दूसरा चीज, आप लोग एक भारत देश के भविष्य हो, अपने मध्य प्रदेश के भविष्य हो, अपने देश के भविष्य हो, लेकिन आप लोगों के साथ ऐसा खिलवाड़ कर रहा है। मुझे कुछ समझ में ही नहीं आता कि ऐसा हो क्या रहा है। कल तक, अरे आज तक वो जो ऑफिशियल वेबसाइट था वहां से डाउनलोड कर पा रहे थे, लेकिन फेक वेबसाइट बहुत सारे हैं जहां से डाउनलोड हो रहा है, लेकिन जो ऑफिशियल वेबसाइट था M P B S C dot in, वहां से टेंथ क्लास का भी syllabus रिमूव कर दिया गया है। कब तक हो गया ऐसा यार? मुझे समझ में नहीं आता है कि थोड़ा बहुत शर्म आना चाहिए उनको कि नहीं जो कि ऐसा कर रहे हैं। अरे इतना ही डाउट है तो आप देते ही क्यों हो, syllabus क्यों रिड्यूस किए? और आज का भी तुरंत मैंने देखा तो डाउनलोड ही नहीं हो रहा, वहां ऑप्शन ही नहीं है, अब ऑप्शन ही गायब हो गया। सोचिए ये क्या हो रहा है। वहां पढ़े लिखे लोग बैठे हैं लेकिन अपनी कुर्सी बचाने में लगे हुए हैं, क्योंकि अभी चल रहा है ना सरकार की जो चुनाव आचार संहिता लगा हुआ है, बस उसी में लगे हुए हैं। कोई एजुकेशन सिस्टम पे ध्यान ही नहीं दे रहा है, एजुकेशन सिस्टम में कोई काम ही नहीं कर रहे हैं एमपी में। मुझे समझ में नहीं आता कि सरकार कौन बदलेगा, किस पर भरोसा किया जाए। हमें तो अब खुद मैं अपनी राय बताता हूं कि मुझे मतलब अब जानबूझकर नोटा में बटन दबाना होगा, क्योंकि जिसे ही समझदार समझो वही गद्दार निकल जाता है। आज हम सभी बच्चों के लिए कितना ये नुकसानदायक है और हम लोग कुछ कर भी नहीं सकता ज्यादा। यदि हम लोग, अ, मतलब ज्यादा हम कुछ भी एक्शन उठाते हैं तो क्या कर देगा, चैनल ही रिमूव करवा दिए जाएंगे। ऐसा होता है मेरे भाई, ऐसा होता है। आप ज्यादा एक्शन भी लोगे ना तो आपको ही बंद करे, मुंह बंद करवा दिया जाएगा, मुंह खोलने ही नहीं दिया जाता है, क्योंकि पूरी ऊपर से नीचे तक यही सिस्टम चल रहा है। आप खुद सोचो ना, आप खुद सोचो कि एक पढ़ा लिखा बंदा तैयारी कर रहा है मान लीजिए, उसके लिए जॉब नहीं मिल रहा है, वो क्या करे?
आज बच्चे परेशान हैं, 90% पढ़ने वाले बच्चे परेशान हैं एमपी के syllabus से कि वास्तव में हम तैयारी कर रहे हैं तो किस प्रकार करें। लेकिन मैं आप सभी से हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि सरकार के भरोसे मत बैठो, आप 100% कोर्स की तैयारी करते रहो। कब क्या राजनीति में बदल जाए कोई निश्चित नहीं है, क्योंकि स्टूडेंट अपनी कुर्सी को बचाने के लिए ये लोग कभी भी किसी भी टाइम पर कुछ भी कर सकते हैं। बता देंगे कि जनवरी में पेपर है तो फिर ले भी सकते हैं, उनको क्या है, रिजल्ट दे देना है। अब देख सकते हैं आप लोग कैसे रिजल्ट बन रहे हैं। तो मैं आप सभी से यही कहना चाहूंगा अंत में कि मेरा राय तो यही है स्टूडेंट कि हम लोगों के साथ ये सब कुछ गलत चल रहा है, अब इस पर कोई विचार ही नहीं कर रहा है, क्योंकि बड़े-बड़े नेते, नेता लोग एजुकेशन सिस्टम पर कोई ना ट्वीट में मतलब अपना ट्वीट करते हैं ट्विटर में, और ना ही कोई भी एक्शन ले रहे हैं। मैं ये चीज देख रहा हूं। और टीचर भी लोगों की क्या है, सीमित स्थान है, वो लोग भी क्या कर सकते हैं, वो लोग भी कुछ टीचर बढ़िया आराम है, कोई दिक्कत नहीं, तो उनको क्या दिक्कत है। सबसे यहाँ पे पिस रहा है तो स्टूडेंट पिस रहा है, स्टूडेंट बीच में है, ना तो इधर ना तो उधर, उसकी जिंदगी बर्बाद हो रही है, क्योंकि ज्ञान ना तो मिल रहा है और ज्ञान भी मिल रहा है तो कोरा ज्ञान मिल रहा है। कितने बच्चों के पास मोबाइल है? सभी के पास नहीं है। ऑनलाइन सिस्टम में कौन-कौन पढ़ाई कर सकता है? सभी नहीं कर सकते। आज भी अभी कम से कम 40% बच्चे ऐसे हैं जिनके पास मोबाइल नहीं है, तो ऐसे बच्चे परेशान हैं। और मेरे में कॉल्स भी आते हैं, मेरे में एसएमएस भी आता है व्हाट्सएप नंबर में, बहुत सारे परेशान हैं। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट यही करना चाहता हूं अंत में, सबसे हाथ जोड़कर विनती कर रहा हूं मेरे प्यारे भाइयों, यदि आप मुझे आदर्श मानते हो, मुझे अपने से बड़े भाई मानते हो, एक गुरु मानते हो, तो आप लोग मेरा बात मानो, चाहे 30% कम हो या 50% कम हो, लेकिन आपको तैयारी करना है 100%, क्योंकि वो ज्ञान जो आप छोड़ दोगे जिंदगी में कभी वापस नहीं आएगा, ना तो उसे पा सकोगे। इसलिए आप 100% पढ़ो, किसी के भरोसे मत बैठो। सरकार कब निर्णय दे दे कोई निश्चित नहीं है, कब दे देगा, कितना दे देगा, कब पेपर भी दे देगा कि आज इस तारीख को पेपर होगा, फिर आपको देना पड़ेगा। तो आशा और उम्मीद है कि आप मेरी बात को फॉलो करेंगे, आप तैयारी करते रहें 100% कोर्स की, ठीक है। तो आज का वीडियो बनाने का यही मकसद था यार कि हम लोगों के साथ, आप लोगों के साथ जो भी अन्याय हो रहा है कब तक सहन करेंगे यार। समझ में नहीं आता कि मतलब अपनी कुर्सी बचाने के चक्कर में ऐसा भी हो सकता है। तो ये मेरी बात अन्यथा ना लें, मैं किसी राजनीतिक पार्टी पर ही नहीं कह रहा हूं कि जो भी यार जिस पर भी आप भरोसा करो वही धोखा दे देता है। अब मुझे जानबूझकर नोटा में बटन दबाना होगा, अच्छा प्रत्याशी चुनो, अच्छा कुछ भी करो, लेकिन होता क्या अंत में वही उसी मार्ग पर चलने लगता है जिस मार्ग पर लोग जा चुके हैं। तो समझ में मुझे बिलीव ही नहीं हो रहा है कि मैं अब करूं तो करूं क्या, मतलब क्या करना चाहिए हम लोगों को। क्या आंदोलन करने से होगा? नहीं होगा, क्योंकि दबा दिया जाता है यार। आप कितना करोगे?
सब दबा दिया जाता है। तो आज बच्चों के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है तो हमें खुद दुख लग रहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है। क्या उनके बच्चे नहीं पढ़ते होंगे? पढ़ते होंगे, लेकिन सब सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ाई करते होंगे। गरीब बच्चों की अब जा रही है, गरीब बच्चे कैसे पढ़ाई करें, उनका डिस्टर्ब हो रहा है। तो स्टूडेंट आप पढ़ते रहो। मेरे चैनल में बहुत सारे लगभग 90% स्टूडेंट गरीब बच्चे जुड़े हुए हैं, 90% बच्चे गरीब बच्चे जुड़े हुए हैं, जिनके पास एकदम जियो का मोबाइल है, छोटा मोबाइल है, उससे भी लोग पढ़ाई करते हैं। तो मैं उनका सभी का आभार प्रकट करता हूं। आप लोग मेहनत करो, अपने ज्ञान के लिए पढ़ रहे हो, ठीक है स्टूडेंट। तो यही छोटा सा विचार था यार। और इस टाइम पे वीडियो नहीं आ पा रहा, कारण है कि नवरात्रि चल रहा है, थोड़ा सा घर में भी आ, कुछ परेशानियां चल रही है। वीडियो आपको दूंगा हंड्रेड परसेंट, मैंने आपसे वादा किया है तो हंड्रेड परसेंट ट्वेल्थ क्लास का वीडियो आएगा। तो चलते हैं, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।